नमस्कार दोस्तों, और आपका स्वागत है इस चैनल के ऊपर। Nifty 50 और सेंसेक्स अपनी नई ऊंचाइयाँ छू रहा है हर एक नए दिन। वो Nifty जो कि 2000 के फॉल के दौरान 1000 के भी लेवल से नीचे था, मतलब 2000 में जब बहुत बड़ा क्रैश हुआ था, डॉट कॉम बबल जिसको हम जानते हैं, तब वो 1000 पॉइंट्स के भी नीचे चलता था। 2008 में जब बहुत बड़ा एक इकोनॉमिक स्लो डाउन आया वर्ल्ड वाइड, तब Nifty ढाई हज़ार, तीन हज़ार उस, उस रेंज में चलता था। अभी कोविड नाइन्टीन में यानी 2020 में जो सबसे पहला हमने फॉल देखा, उसमें Nifty आ गया था साढ़े सात हज़ार के आसपास। और अब Nifty जो है वो माइनर टू अडल्ट वाली जो जर्नी है वो कंप्लीट करने जा रहा है। 17,900 के पास आकर के रुका हुआ है। बस कुछ ही दिन की बात है जब 18 प्लस Nifty हम देखेंगे, यानी 18,000 के ऊपर हम Nifty को देखेंगे। सेंसेक्स की भी बात कुछ ऐसी है, कुछ 35-40 साल पहले शुरू हुआ बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का ये इंडेक्स यानी सेंसेक्स, उन दिनों से लेकर के आज तक उसने हर एक चीज़ देखी है, बड़े-बड़े इकोनॉमिक स्लोडाउन्स देखे हैं और इतनी सारी हलचल वर्ल्ड वाइड में देखी, हर एक चीज़ हुई है, नेचुरल कैलामिटीज से लेकर के हर एक चीज़ देखी है। लेकिन अब वो एक सीनियर सिटीजन बन चुका है। आज के दिन 60 के ऊपर जा चुका है सेंसेक्स, 60,000 के ऊपर सेंसेक्स की जर्नी अभी शुरू हो चुकी है, मतलब सीनियर सिटीजन के श्रेणी में आ गया है ये इंडेक्स, ऐसा हम कह सकते हैं। तो दोस्तों Nifty जो है वो अपने adulthood की तरफ जा रहा है, सेंसेक्स जो है वो अपने आ, मतलब सीनियर सिटीजन वो बन चुका है। तो अब किस बात की हमें टेंशन है और किस बात का हमें डर है? Stock market में निवेश करना हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी रहनी चाहिए, खास करके अगर हम एक यंग एज ग्रुप को बिलोंग करते हैं या फिर we are just below 50, 55, उस एज ग्रुप में भी अगर हम हैं तो भी हमें इक्विटी यानी Stock market, फिर म्यूचुअल फंड्स हो जाए, फिर ईटीएफ्स हो जाए या फिर डायरेक्ट stocks को हम परचेस करें, इसके तरफ हमें ज़्यादा से ज़्यादा एलोकेशन रखना चाहिए। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, एनालाइज करेंगे कि आगे चल के क्या होने वाला है, क्या नज़र आ रहा है technical analysis के पॉइंट ऑफ व्यू से। Nifty के चार्ट को देखेंगे, bank nifty के चार्ट को देखेंगे और किस प्रकार की संभावनाएं नजर आ रही है उसके तरफ ध्यान देंगे। तो दोस्तों अगर आप नए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा, बेल आइकन को एनेबल जरूर कीजिए, क्योंकि हम हर मंगलवार, शुक्रवार और रविवार को नया वीडियो लेकर के आते हैं इस हिंदी चैनल के ऊपर में, और बाकी दिन हमारे जो बाकी के सोशल मीडिया हैंडल्स है वहाँ पर हम कंटेंट पोस्ट करते हैं।
तो शुरुआत करते हैं, सबसे पहले देखते हैं Nifty का चार्ट और जानते हैं क्या पॉसिबिलिटीज़ रहेगी। ये है Nifty का चार्ट और ये है मंथली चार्ट और यहाँ पर जैसे मैंने कहा शुरुआत में कि 2000, 2001 इस पीरियड में हज़ार से भी नीचे था, फिर ये 2008 का जो बड़ा फॉल आया, इस फॉल के दौरान ढाई हज़ार तीन हज़ार के बीच में Nifty चल रहा था। और उसके बाद अभी अगर हम रीसेंट एक्टिविटी देखेंगे तो हमें नज़र आ रहा है कि 18,000 के आसपास अभी Nifty आकर के पहुंचेगा। तो ये देखिए, ये है वो बहुत बड़ा फॉल जो जनवरी, मार्च, माफ़ कीजिए, मार्च अप्रैल में 2020 में जो आया था जब कोविड की शुरुआत हुई थी, और उसके बाद तो Nifty ने रुकने का नाम नहीं लिया है। इस प्रकार का जो ये इंक्लिनेशन है ये हमें पहले शायद कभी नहीं दिखा हो और अभी 17,800 के आसपास आ गया है। 150 पॉइंट दूर है 18,000 के उस मैजिकल लेवल से। और अगर हम हिस्ट्री थोड़ी छाने तो हमें इस प्रकार का ये जो वर्टिकल राइज है, देखिए ये जो वर्टिकल राइज है इतना बड़ा, इस प्रकार का एक राइज हमें अगर ढूंढना है तो शायद ही कहाँ कहीं यहाँ पर इस प्रकार का राइज हुआ है। बस ये एक ही पीरियड नज़र आता है दो हज़ार सात, मतलब ये जो बहुत बड़ा फॉल हुआ 2008 का, ये जो फॉल है, ये देखिए ये जो फॉल हुआ 2008 का, उसके पहले वाला राइज जो है बस यही हम कुछ हद तक कंपेयर कर सकते हैं अभी जो राइज हो रहा है उससे। तो क्या इसका मतलब है कि हम एक बहुत बड़ा फॉल भी देखेंगे Nifty में? जाहिर सी बात है कि हम एक काफ़ी बड़ा फॉल भी देखेंगे Nifty में, लेकिन अभी इमीडिएटली वो फॉल आएगा ऐसा हम नहीं कह सकते। देखिए हमने वीडियोस किए हैं काफ़ी बार, हमने एनालाइज किया है और हमने समझा है कि ये किस प्रकार से एक मेल्टअप फेज चल रहा है और अब उसके बाद में हो सकता है हम कुछ एक बहुत बड़ा फॉल देखें, लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि इमीडिएटली 2-3 महीने में ही ये फॉल आ जाएगा। मेरा तो ये सोचना है कि शायद 2021 पूरा जो है वो एक बुल साइकिल में चलेगा और पॉजिटिविटी जो है वो बरकरार रहेगी पूरा 2021। अभी भी और 3-4 महीने बचे हैं इस 2021 के साल में, तो मुझे तो लगता है यहाँ से तेज़ी बनी हुई रहेगी। थोड़ा साइडवेज चलेगा मार्केट या जो भी है, लेकिन ओवरव्यू फ़िलहाल तो ये है कि Stock market जो है वो बुलिश रहेगा। तो अब ये है डेली टाइम फ्रेम, थोड़ा शॉर्टर टाइम फ्रेम है, इसमें हम पिछले कुछ 6-7 महीनों का पीरियड जो है उसको एनालाइज करेंगे। तो ये देखिए, ये जो पीरियड है ये है जून टू अगस्त का, इसमें प्राइस गया था साइडवेज। साथ ही में यहाँ पर भी अगर हम देखेंगे तो साइडवेज मूवमेंट है और उसके पहले सारी चीज़ें जो है वो ऊपर की तरफ जा रही थी। अब फिर से ये ऊपर का मूव आया है, तो मुझे लगता है कि प्राइस जो है कुछ और 1-2 हफ्ते इस प्रकार से चल सकता है। साइडवेज मूवमेंट जो है, जैसे हमने यहाँ देखा, यहाँ देखा, वैसा ही साइडवेज मूवमेंट हम यहाँ पर देख सकते हैं। बट इसका मतलब ये नहीं रहेगा कि यहाँ से नीचे आ जाएगा मार्केट इमीडिएटली। जब मार्केट नीचे आएगा तो ऑब्वियसली हमें संकेत उसके भी मिलेंगे और वो हम यहाँ पर डिस्कस ज़रूर करेंगे। Sensex का चार्ट देख लेते हैं। Sensex भी देखिए 60,048 के ऊपर में आज उसका क्लोजिंग हुआ है और काफ़ी बेहतरीन रन रहा है सेंसेक्स का भी जब से उसकी शुरुआत हुई है। और जैसे हमने Nifty देखा है बस उसी प्रकार का प्रेडिक्शन ऑब्वियसली सेंसेक्स का भी रहेगा, वो कुछ अलग नहीं है। Nifty जो है वो 50 stocks का इंडेक्स है, तो सेंसेक्स जो है वो टॉप 30 stocks का इंडेक्स है। bank nifty को एक बार देख लेते हैं। bank nifty जो है अगर वहाँ पर हम एक ट्रेंड लाइन निकालेंगे तो देखिए इस ट्रेंड लाइन को एज अ रेजिस्टेंस रिस्पेक्ट कर रहा है अभी फ़िलहाल bank nifty. जितनी तेज़ी हमने Nifty में देखी है उस रेंज की तेज़ी फ़िलहाल मतलब रिसेंट रिसेंट में हमने इतनी बड़ी तेज़ी नहीं देखी है, क्योंकि ये जो हाई बना था यहाँ पर उसके बाद में प्राइस जो है उस हाई के नीचे ही चल रहा है, मतलब 38,000 के नीचे ही है अभी फ़िलहाल bank nifty. इसका ब्रेकआउट अगर आता है, ये जो लेवल है ये लेवल है 37,783 पे, ये जो लेवल है ये 37,783 पे है। इसका एक कंसिडरेबल और रीजनेबल ब्रेकआउट अगर होगा यहाँ पर तो फिर हम कह पाएंगे कि शॉर्ट टर्म में Nifty बैंक जो है वो बुलिश ट्रेंड में चल रहा है। फिलहाल तो जो ट्रेंड है वो साइडवेज का ही ट्रेंड चल रहा है। इंटरेस्टिंग रहेगा आने वाला आने वाला जो एक हफ्ता है उसमें क्लैरिटी आएगी और हमें ये देखना है कि क्या ये जो हमने ट्रेंड लाइन निकाली है क्या इसके ऊपर हमें इस प्रकार की एक या दो बड़ी कैंडल्स दिखती है। अगर ये होगा तो फिर हम कह सकते हैं कि साइडवेज जो ट्रेंड चल रहा था उसका ब्रेकआउट हो जाए हो गया है और वहाँ से अभी प्राइस जो है वो ऊपर की तरफ जा रहा है। अगर नहीं तो फिर ये जो लेवल है ये सपोर्ट है, 34,000 का सपोर्ट है। हो सकता है प्राइस यहाँ पर एक बार बाउंस ले और फिर एक बार अटेम्प्ट करे ऊपर का ब्रेकआउट। तो Nifty बैंक में फिलहाल तो ये नज़र आ रहा है कि साइडवेज ट्रेंड है। जितना हमने Nifty में बात की कि टोटली बुलिश और टोटली पॉजिटिव मोमेंटम चल रहा है, वैसा Nifty बैंक में एग्जैक्टली नहीं कह सकते हम। आ, लेकिन आ, देखिए टोटल अगर हम ट्रेंड का एनालाइज करें तो ये ट्रेंड साइडवेज है, ये नेगेटिव ट्रेंड नहीं है Nifty बैंक में भी। साइडवेज ट्रेंड जो है ये अपवर्ड ट्रेंड का ही एक भाग है जिसको कि हम एक्यूमुलेशन फेज कहते हैं। वो एक डिस्ट्रीब्यूशन फेज भी बन सकता है और मार्केट नीचे भी आ सकता है, उसको भी हमें ध्यान में रखना चाहिए। तो ये Nifty की अगर हम बात करें, अगर अगर आप पूछते हैं कि Nifty कब गिरेगा, मतलब मार्केट कब गिरेगा, तो देखिए एग्जैक्ट इसका आंसर जो है कोई डेट और मंथ के हिसाब से तो मैं आपको नहीं बता पाऊंगा। शायद ही कोई ऐसा होगा जो आपको एग्जैक्ट मंथ भी बता दे। फ्लूक्स जो है उसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं। तो देखिए जब भी Nifty नीचे आएगा तो Nifty हमें संकेत ज़रूर देगा। ऐसा नहीं होगा कि एक ही दिन में दस परसेंट से मार्केट नीचे आ गया। हो सकता है एक दिन तीन परसेंट नीचे आए, हो सकता है उसके बाद में थोड़ा सा साइडवेज रहे, उसके बाद थोड़ा ऊपर जाए, फिर और एक दो परसेंट नीचे आए। जब इस प्रकार की कुछ एक्टिविटी होगी तो Nifty खुद ही हमें बता देगा कि वो नीचे आने वाला है या नीचे उसका जो ट्रेंड रिवर्सल है उसकी शुरुआत हो गई है, राइट। इसीलिए हमें आ, प्राइस को रिएक्ट करना है, हमें प्राइस के साथ में फाइट नहीं करना है, हम कर भी नहीं सकते, है ना। जो प्राइस हमें दिखाएगा, जो प्राइस हमें ऑफर करेगा, उसको हमें रिस्पेक्ट करना है और उसके हिसाब से चलना है। तो जब एक बड़ा फॉल आएगा तो उसकी तैयारी हमें दिखेगी Nifty के ट्रेंड में, Nifty का प्राइस हमें वो दिखाएगा और जब वो होगा उस समय हम एक बेटर सिचुएशन में रहेंगे ये समझने के लिए कि क्या ये जो फॉल है ये शुरू हो चुका है और कितना ये डीप जा सकता है। सपोर्ट रेजिस्टेंस की जो लेवल्स है उससे हमें पता चलेगा कि कितना नीचे आएगा। इसलिए प्रेडिक्शंस, फॉल्स प्रेडिक्शंस या जस्ट फेक प्रेडिक्शंस नहीं करने हैं, हमें प्राइस एक्शन को समझना है। स्टडी के माध्यम से हमें चीज़ों को आ, मतलब उसका जो रुख है उसको पहचानना है। तो स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे तो हम प्राइस को रिएक्ट करेंगे, ना कि प्राइस के साथ में फाइट करेंगे। तो दोस्तों ये हुआ एक विश्लेषण। Nifty जो है वो अभी अपर ट्रेंड में, अपवर्ड यानी पॉजिटिव ट्रेंड में चलते रहेगा कुछ महीनों तक। अभी तो कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है और कुछ ऐसा हुआ भी नहीं है जिससे मतलब इस प्रकार की फीलिंग आ रही है कि प्राइस जो है वो नीचे आएगा, राइट। ऐसा फ़िलहाल तो कुछ इंडिकेशन नहीं है, माइक्रो इकोनॉमिक लेवल पे भी नहीं है। आ, मतलब इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए या आरबीआई का ऐसा कुछ स्टैंड नहीं आया है। आरबीआई अगर कल को इंटरेस्ट रेट्स बढ़ाने की बात करता है, ऐसा कुछ संकेत आते हैं या फिर मतलब इस प्रकार का एक लिक्विडिटी सक करने का अगर फिनोमिनन शुरू होता है तो फिर उस समय हम थोड़े सर्कमस्पेक्ट हो सकते हैं और वहाँ से हमें लग सकता है कि शायद मार्केट वहाँ से नीचे आए। बट फिलहाल तो इस प्रकार का कुछ भी सिनारियो डेवलप होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। तो दोस्तों अगर आपको वैल्यू एडिशन हुआ होगा इस वीडियो से तो like, share, subscribe, comment, follow ज़रूर कीजिए, जिससे हेल्प होती है यूट्यूब को पता चलने में कि आप इस वीडियो को, इस चैनल को पसंद कर रहे हैं, जिससे सर्चेज में रैंक होता है ये चैनल ऊपर। बहुत बहुत शुक्रिया आपका कीमती समय देने के लिए। हमारा इंग्लिश का चैनल जो है crypto करेंसीज़ का, उसको भी रेफ़र कीजिए। साथ ही में हमारे हिंदी और इंग्लिश में podcast भी है जो आप स्पॉटिफाई, गूगल और एप्पल podcast पे सुन सकते हैं। Thank you and I will be seeing you again.